घूर के देखने पर युवक की हत्या किये जाने का मामला सदर पुलिस्थाना अंतरगत सामने आया है चाचा भतीजे ने एक 25 वर्ष युवत को मौत के घाट उतार दिया है पुलिस ने हत्या के कुछ घंटों में ही आरोपी को गिरफतार कर लिया है उपर आजधानी नागपूर में हत्याओ का सिलसिला जारी है सदर पुलिस्थाना अंतरगत सुमवार की रात एक हत्या का मामला सामने आया मिली जानकारी के अनुसार सुमवार की रात 25 वर्ष ये मृतक अनिकेत तामबे लेकिन उस वक्त वहां उपस्थित लोगों ने बीज बचाओ किया जिसके बाद वो लोग वहां से चले गए लेकिन फिर आधी रात को लोग फिर से मिले और वहां उनका उसी बात को लेकर फिर विवाद हुआ जिस बीच आरोपी भुशन सोमकुवर के भतीजे जै सोमकुवर ने अपने पास रखा चाकू निकला और आरोपी के गले पर उससे वार किया चाकू के वार से मृतक नीचे गिर पड़ा और वही आरोपी वहां से भाग खड़े हुए पुलिस ने पड़ी ही चतुराई से कार्यवाही कर मानकापूर से आरोप्यों को गिरफतार किया है त्याक्ष्टिक नी आरोपी भुषन सुम्कूर हा बसुन होता यांचे तेते गुर्यों पाने चे कार्यवारून किरकोड वाज जाला कि तिल जे हजर काई लोकानी तेंचे वाज सड़ होला तिगही परत गेले पुण्णा मगरातरी सवबार वास्था जे सुमारा तिगही पुण्णा दिते परत आले आनि घटना सड़ी भुषन सुम्कूर आनि तयाचे पुत्नया जे सुम्कूर हे दोगे बसुन होते आनि पूर्वी जाले तया वाजा वर तैंचे पुन्ना वाज निर्मान जाला आनि या वाजा मदे जय सुम्कूर यानि तयाचे जवडील चाकूने आनि के तामबे याचे गढ़्या वर एक घाव मालून तयाला जत्मी केले आनि के तामबे याचे खाली पढ़्या नहां अंतर आरववी जी तुम् पढ़ून जेले तसे तैचे दोन शुक्ती होते आईश्ट तामबे आनि दिपेश भुरेवार हे सुदा जी तुम् पढ़ून जेले पढ़ून जाओन तैंनी जक्मीचे घरी माहिती जेली आनि विन्स होस्पेटी देते उप्चार कामी ने ले डाक्टर ने देते दवासन जाला मुर्थ भोशित के लिए